अयोध्या एक बार फिर खबरों में हैं। इस बार खबर की वज़ा अच्छी है। योगी सरकार ने अयोध्या को लेकर एक बड़ा फैसला किया है। योगी सरकार आयोध्या के सर्यू घाट को मुंबई की मसवूर जुह चौपाटी के तर्ज पर विक्सित करने जा रही है इस योजना के तहट राम की पैड़ी को सवारा जाएगा और इसे परियाटकों के लिए एक नया हाकरशन का केंदर बनाया जाएगा सर्यू नदी के किनारे बनने जा रहे है इस चौपाटी में देश और दुनिया से आने वाले परियाटक आकरसित होंगे साथी स्थानी लोग भी यहां का आनंद ले सकेंगे इस परियोजना का उदेश ना केवल अयोध्या के धार्मिक महत्यों को बढ़ावा देना है बल्कि इसे एक परमुख परियाटक निस्थल बनाना है योगी सरकार की यह योजना सरक धालूओ और परियाटकों को अधिक से अधिक सुविदाय प्रदान करने की दिसा में एक मात्रपोड कदम है राम की पैडी पर इस चौपाटी के निर्मार से अयोध्या की पैचान और भी विसेश हो जाएगी राम की पैडी के निकाट एडिय द्वारा एक बहुत वश्पूर एक शौपिंग कॉंपरेस्स के निर्मान कराएगा गया था जो इस समय जर जर रवस्था में है उस ही ग्राउंड फोर और फार स्टोर को मिलाते होए रहाँ पेचासी दुकान के आसपास दुकानों को निर्मित किया जारा है जिसमें कि पुछ फूट कोड़िया और कुछ प्रेयोजने के लिए उन दुकानों को आवंटन होगा और उसके नीचे जो ओपन स्पेस उसको करेंगे ताकि जो भी हमारे शद्दाल्व और जो टूर्स्ट दूर से वहां पर आते हैं लाप के पहरी और सरी उर्दी में आते हैं उनको वहांब पार्किंग की शुर्दा प्राप्ट हो सब्सक्राइब सजावर भी कि जाएगी क्या दीपोट्सों को पहले तियार हो जाएगा दीपोट्सों में भी जो गाड़िया पार्क होती उसको भी लाब मिलेगा इस इलाके के विच्चत होने से विकास के साथ समय का मांग रहाता है लेकिन इसका तुलना दूज जूचों पार्टी से करना या विदेश के किसी कैनिपोर्णिया से करना उचित नहीं है ये तिर्थ छेतराए और तिर्थ छेतर के हिसाब से यहां का डबलमेंट होना चाहिए और जो रामभकता आ रहे हैं उनसे सुद्र रूप से तो उसमें ध्यान रखना चाहिए कि बैष्णों नगरी है तिसलिए लासुन के आज इत्यादी का भी वहां बर्जद रहे और उस किताए नन्यवाद